तमस्कार दोस्तों सनुशा चैनल में आपका स्वागत है आप सनुशा आपके लिए लाया है योगा चेयर ये देखिए आप इस पे बैठके योगा कर सकते हैं काफी अच्छी कमफर्टेबल चेयर है ये देखिए योगा चेयर है इसमें तीन मॉडल आते हैं एक कुशन के लेकिन बहुत ज्यादा नहीं आता है हलका कुशन आता है तो ये आपके उपर होती है कि आप किसको चॉइस करेंगी ये देखिए ये कमफर्टेबल है कुशन है इसमें थोड़ा कम कुशन है वो दोनों सेम है बस कलर अलग है इसमें कुशन जाता है ये देखिए थोड़ा स आपको support मिलेगा तो जिनको ज्यादा problem होती है जमीन में बैठने के लिए वो उनके लिए perfect होती है और जिसको थोड़ा सा अपना bear कर सकता है और अपना yoga class ठीक से शुरू करना चाता है तो वो कम cushion वाली भी chair prefer कर सकता है संग में back side इसमें जैसे दिखा रही थी support है तो कई लोग बिना support के नहीं बैठ पाते है उनको problem होती है तो इसलिए बीचे इसमें support भी मिलता है ताकि starting में अगर आप yoga शुरू करना चाते हैं तो आप yoga शुरू नहीं कर पाते हैं क्योंकि आप लोग को support नहीं मिलता प्रॉपर ढंग से बैठने में problem होती है तो कितने लोग इसी का सोच के भी वो yoga शुरू नहीं कर पाते हैं लेकिन यह chair इस तरह से बनी है कि आप अगर अपना यह शुरू करना चाते हैं yoga classes तो आप इस पे बैठ के अराम से इस पे योगा शुरू कर सकते हैं यह आपके लिए बनाई गई है इसमें मतब बहुत comfort होता है तो मतब एक तो cushion वागाता है जिसमें आपको comfort मिलेगा दूसरे में cushion नहीं होता है इसमें आप यह देख रहे हैं पोजीशन है यह अपने हिसाप साप adjust करना चाते हैं एकदम straight रखना चाते हैं तो first पे करेंगे यह थोड़ा से relax mode में होता है और यह सिफ yoga chair नहीं है यह picnic chair भी अपने हैं especially जमीन में और योगा चेयर हम लोग इसलिए कहते हैं क्योंकि लोग जमीन में कम बैठता है आजकल लोग चेयर पे या उस पे बैठना ज्यादा प्रिफर करता है उपर के ऊची चीज पे तो उनको जमीन में बैठने की आदत नहीं होती है तो हम लोग इसका नाम योगा चेयर दे हैं ताकि लोगों को जमीन में बैठने की आदत हो जाए तो उनकी फिजिकल एक्सरसाइस के साथ साथ उनको थोड़ा से सपोर्ट भी मिलेगा और धीरे धीरे फिर योगा करने की आदत भी हो जाएगी और बौटी जह काफी फ्लेक्सिबल भी हो जाएगी यह देखी है थोड़ा एक्ष्म मोन में जासे आगर एक्डम पीछ warp हो एकडम पीछे करके अराम से बैठ सकते हैं या अगर हम योगा कर रहा है तो एकडम एक बैटने के लिए स्ट्रेइट सपोर्ट चाहिए तो हलकी शापोर्ट चाहिए तो उसके लिए यह पोजिशन है उसके लावा बीच का भी है जैसे बच्चे कभी-कभी पढ़ाई करते हैं या लैपटॉप पे काम करते हैं तो हमको एक हलका सा सपोर्ट चाहिए बहुत जादा बैक भी नहीं हो रिलाक्स मोड में भी नहीं हो थोड़ा स्ट्रेट मोड में हो तो हमारे लिए ये तीनों पोज प्रशिशन हो उसमें नहीं तो ये देखिए ये इस समें लैटॉप पर काम करें तो ये हलका सा आपको सपोर्ट भी मिल रहा होगा ये देखिए ये आपको पीछे से सपोर्ट भी मिलेगा और बैठने में भी कमफ़र्ट है तो आप यहां पर कर सके अपना काम कर सकते हैं य तो इनको बहुत मसाे है यहां पर बुक्स पढ़ने में, इनको बहुत इस समें इंजउए कर रही है यहां पर बैटके, बुक पढ़ते हुए। यह देखिए, यह रिलाक्स मोल बे है। पिकनिक में अगर जाना चाहे अराम से अदमी जमीन पर बैठ सकते हैं क्योंकि जनरली अगर हम पिक्मिक पर जाते हैं या तो मैट या शीट वगरा ले जाते हैं लेकिन बैठने में बहुत दिक्कत होती है तो इसलिए अगर हमारे पास यह चेर जाएगी तो हमको सपोर्ट भी मिलेगा और हम आराम से इसे बैठ सकते हैं तो हमें उमीद है कि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया होगा तो इसको लाइक शेर जरूर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा थैंक यू